हलो फ्रेंड्स, मैसल दॉक्टर सुशिला सैनिंग अनेकलाजिस्ट और अप्सेटिशन डाइरेक्टर जैपर दूबीन हास्पटल एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ आज हम बात करने जारे हैं ओवेरियन सिस्ट के बारे में अगर अंडेदानी के अंदर ऑवेरियन सिस्ट बन गई है तो कई बार पैरिफरी में कई बार पेशिंट ऑपरेट होता है तो पता चलता कि पूरी की पूरी अंडेदानी ही निकाल दी है और आप सब जानते हैं कि प्राब्लम के लिए ओवरी निकालना एक तरीके से बहुती ड्रास्टिक डिसिजन होगा जो बिल्कुल नहीं करना चाहिए और हमें पहले अपने आपको अपडेट रखना चाहिए हमें समझना चाहिए कि डॉक्टर जो कह रहे हैं वो क्या ओपरेशन बता रहे हैं को समझना और समझ के फिर आपको कंसेंट साइन करना यह यानि और ऑपरेशन के अपनी सहेंमती देनी होती है और ओवरी निकल वाने की कंसेंट अगर कोई आपसे मांगता है तो आप जरूर सोच समझकर दें क्योंकि ओवरी जलदी से किसी भी एज में नहीं निकालनी होती है और इस तरी में आप देखेंगे कि अगर ओवरी के अंदर इस तरीके की कोई गांठ है यानिके सिंपल सिस्ट है ओवेरियन सिस्ट है या और वी किसी तरीके की जो नौन चैंसर गांटे हैं वो सब्वी प्रकार की गांठों को ओवरी की आपर देंखो छुटा सा कट लगा कर पूरी को separate कर लिए जाता और फिर ovary को वापस रपेयर कर दिया जाता है तो इस तरीके से ovary को आराम से बचाया जा सकता है और वीमारी बाहर निकाली जा सकती है और फिर इस इक आंट को वह कोई पॉली बैक के अंदर डाल कर शरीर से बाहर निकाल लिया जाता है बिना किसी चीज के फैलाए और बिना कोई टुकड़ा अंदर छोड़े तो इस वीडियो में आपको अच्छे से क्लियर हो गया कि कैसे तो ओवरी की सर्जरी होती है कैसे गांट निकाली जाती है और कैसे से बाहर निकाला जाता है कुछ एक केसे ऐसे होते हैं कि जैसे अंदर दानी में कैंसर हो गया है या आपको गांट बार बार बन रही है या बहुत सिवियर एंडोमेट्रियोसिस है तो ऐसी इस्तिति में कई बार ओवरी निकालने पड़ती है बट वो रेर सिच्छेशन है ड सिंगे बहुत स्टैंडर सजरी है जिसको ओवरिःन से स्ट्रेक्ट में बोलते हैं ओवरी की सिस्ट को ओवरी की गांट को आराम से ओवरी को बचाते हैं बाहर निकाला जा सकता है फिर मिλेंगे आप से नए वीडियो में नहीं जैन करी के साथ